हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। सभी यूकेपीएससी एस्पिरेंट्स का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित previous year question question paper series के अंतर्गत मुख्य अग्निशमन अधिकारी Chief Fire Officer का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम सामान्य अध्ययन के टोटल नब्बे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और सामान्य हिंदी के बीस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक शेयर एंड कमेंट। शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन पेपर सामान्य ज्ञान सामान्य अध्ययन। क्वेश्चन फर्स्ट, सत्तरवीं विश्व सुंदरी प्रतियोगिता में भारत की हरनाज संधू की ताजपोशी हुई थी। सितंबर 2021 में यह प्रतियोगिता कहाँ पे हुई थी? फ्रेंड्स, आपको ये बताना है यह जो सत्तरवीं विश्व सुंदरी प्रतियोगिता कहाँ पे इसका आयोजन हुआ था। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इलात नामक स्थान जो इजराइल में है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जापान के प्रधानमंत्री कौन हैं? इसका राइट आंसर है option C, Fumio Kishida. Next question है, निम्नलिखित में से कौन से देश ने हाल ही में रानी एलिजाबेथ सेकंड को सरकारी तौर पर राज्य की मुखिया पद से हरा दिया और विश्व में अभी-अभी गणतंत्र देश बन गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ये देश था फ्रेंड्स बारबाडोस। अगला क्वेश्चन है, 28 अक्टूबर 2021 को 18वां भारत आसियान शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, जिसमें वर्ष 2022 को भारत आसियान मित्रता वर्ष घोषित किया गया। किस देश की चेयरमैनशिप के अंतर्गत यह सम्मेलन हुआ? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा option D, Brunei. Option D सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत ने नवंबर 2021 में अफगानिस्तान के संबंध में क्षेत्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। निम्नलिखित में से कौन से देश में इस सम्मेलन में भाग नहीं लिया? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चाइना ने इसमें भाग नहीं लिया था। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन करंट अफेयर के हैं, आप इनको नोट कर लीजिए। ये आगामी एग्जाम, आपका नेक्स्ट एग्जाम जो पटवारी है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, कौन सा दिन विश्व में भारत में वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है? फ्रेंड्स, जो 26 दिसंबर, जो कल ही 26 दिसंबर था, वह वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको इक्यानवे इक्यावन दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा option C, Rajinikanth. Next question है, नोबेल शांति पुरस्कार 2021 निम्नलिखित में से किसको नवाजा गया? फ्रेंड्स, जो नोबेल का शांति पुरस्कार है वह दिमित्री मुरातोव को दिया गया।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और C, Maria Ressa and Dmitry. Friends, ये क्वेश्चन भी रिपीट किया है आयोग ने, तो इसको भी आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित हड़प्पा कालीन स्थलों में कौन सा वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो मोहनजोदाड़ो है वो पाकिस्तान में, वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान ने अनेक नहरों का निर्माण करवाया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फिरोज शाह तुगलक द्वारा अपने शासनकाल में नहरों का निर्माण कराया था। आगे चलते हैं। कौन सी पत्रिका किसी क्रांतिकारी संगठन से संबंधित नहीं थी? फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, Prabuddha Bharat. Next question है, ईस्ट इंडिया कंपनी का बंगाल में प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, वारेन हेस्टिंग। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रांतिकारी ने नासिक में अभिनव भारत नामक संगठन की स्थापना की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी डी सावरकर। फ्रेंड्स, जो बी डी सावरकर है, इन्होंने अभिनव भारत नामक संगठन की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर शासन के दौरान भारत की यात्रा करने वाला निक-, निकोलो कॉन्टी किस देश से संबंधित था? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इटली से। जो निक-, निकोलाई कॉन्टी भारत यात्रा पे आया था वह इटली से था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन डी, पंद्रह का डी, नादिर शाह का आक्रमण सत्रह सौ उनचालीस में हुआ था। फ्रेंड्स, जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था वो 1526 में हुआ था, जो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था। जो पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था वो 1556 में हेमू और मुगल सम्राट अकबर के बीच हुआ था। और जो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था वो 1761 में हुआ था, वो मराठा और अफगान सेनापति मोहम्मद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। और फ्रेंड्स, जो बैटल ऑफ हल्दी घाटी है वो 18 जून 1576 में महाराणा प्रताप और मान सिंह के बीच हुआ था, जो अकबर का सेनापति था। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन डी नादिर शाह, और ऑप्शन यहाँ पे गलत है। महात्मा गांधी से मतभेद के कारण सुभाष चंद्र बोस के उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष, कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद किसे कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया? फ्रेंड्स, यहाँ पे जो उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बना दिया गया था। यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस ने अपना त्यागपत्र दे दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून किस वर्ष पारित हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1856। फ्रेंड्स, इसमें ईश्वर चंद्र विद्यासागर काफ़ी फेमस थे, जिन्होंने यहाँ इस प्रथा पे रोक लगाई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं था? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका श्रवण बेलगोला। फ्रेंड, लुम्बिनी, कहरनाथ और कुशीनगर ये सभी बौद्ध धर्म से संबंधित, जबकि श्रवण बेलगोला ये यहाँ से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका था? फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा option D Bhagat Singh and Batukeshwar Dutt. अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किन दो नदियों को बिहार और पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कोसी को बिहार का शोक और पश्चिम बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने विश्व को सर्वप्रथम कृषि प्रदेशों में वर्गीकृत किया था? फ्रेंड्स, जो विट विटल सी हैं, इन्होंने सर्वप्रथम कृषि प्रदेशों में वर्गीकृत किया था विश्व को। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से भारत में सबसे अधिक भूस्खलन संभावित क्षेत्र कौन सा है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हिमालयन, हिमालय और नॉर्थ ईस्ट पहाड़ी क्षेत्र जो है हमारा, ये काफ़ी भूस्खलन संभावित क्षेत्र है। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है, भारत में बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर निम्नलिखित में से किस वर्ष आरंभ हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा इस्पात संयंत्र पश्चिम बंगाल में स्थित नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बोकारो झारखंड में है फ्रेंड्स, और जो वेस्ट बंगाल में है आपका दुर्गापुर, हीरापुर, कुल्टी सभी ये वेस्ट बंगाल है, जबकि बोकारो झारखंड में है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे चलते हैं, कौन सा राज्य मानव विकास की दृष्टि से सबसे अधिक पिछड़ा है? Option B Bihar. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स है, उत्तरी अटलांटिक महासागर में आने वाले चक्रवातों को कहा जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हरिकेन। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा प्राकृतिक बंदर बंदरगाह नहीं है? फ्रेंड, जो नेचुरल पोर्ट कौन सा नहीं है यहाँ पे, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चेन्नई। चेन्नई यहाँ पे नेचुरल पोर्ट नहीं है, जबकि कोची, कांदला और मुंबई ये सारे नेचुरल पोर्ट हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश विश्व में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी भारत।
भारत में पर्यावरण निदेशालय का गठन किस वर्ष किया गया था? फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको नोट कर लीजिएगा और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी 1976। 1976 में भारत में पर्यावरण निदेशालय इन्वायरमेंट डायरेक्टरेट का गठन किया गया था। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संसदीय प्रजातंत्र में शून्यकाल के विचार की शुरुआत कहाँ से हुई थी? फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत से इसकी शुरुआत हुई थी, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य के विधान परिषद में राज्यपाल कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? इसका सही आंसर हो जाएगा वन सिक्स, एक बटे सिक्स सदस्यों को राज्यपाल किसी भी लेजिस्लेटिव काउंसिल में मनोनीत कर सकता है। आगे चलते हैं, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? फ्रेंड्स, ये भी यूकेपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है जो अभी ये एग्जाम में पूछा गया था। जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर जो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नागरिकों की छह स्वतंत्रताओं को संभाला गया है। फ्रेंड, जो जो राइट टू फ्रीडम है हमारे, ये आर्टिकल 19 में भारतीय संविधान में इसका उल्लेख किया गया है। आगे चलते हैं, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को सम्मिलित किया गया। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी रिपीट किया है आयोग ने, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत के संविधान के चौथे भाग में जो directive principle of state policy है उनका उल्लेख किया गया है। आर्टिकल 36 से 51 तक हमारे जो हैं ये नीति निर्देशक तत्व संविधान में इनका उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री मुखिया है। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सरकार का। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करने के लिए बाध्य है? फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। फ्रेंड्स, इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साधारण विधेयक पर संसद के दोनों सदनों में गतिरोध होने पर उसका समाधान किया जाता है। फ्रेंड्स, जब भी किस सदन में गतिरोध की स्थिति बनती है तो उसमें दोनों सदनों की ज्वाइंट सिटिंग आहूत कर उस गतिरोध का समाधान किया जाता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Friend, joint sitting one two three article में इसका उल्लेख है संविधान के। भारत में सरकार का संसदीय स्वरूप है क्योंकि आपको यहाँ पे इसका आंसर बताना है। ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। कार्यपालिका विधायिका के प्रति उत्तरदायी है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को रखा गया? इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन डी, बाईस भाषाओं को भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में रखा गया। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया जा सकता है? फ्रेंड, जो retired chief justice of supreme court होते हैं, इनको यहाँ पे मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय का कोई भी सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था का आरंभ किस वर्ष से हुआ था? इसका राइट आंसर फ्रेंड्स, जो राजस्थान का नागौर जिला है वहाँ से 1959 में पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ हुआ था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। उस समय हमारे प्रधानमंत्री थे, तत्कालीन प्रधानमंत्री। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वृक्ष से भोजपत्र प्राप्त होता है? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option B, Himalayan birch. Option B सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में छोटी आंत की लंबाई लगभग होती है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छः से सात मीटर। जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी लेंथ होती है छः से सात मीटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कीट जनित रोग है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पीत ज्वर। आगे चलते हैं, बीसीजी वैक्सीन निम्नलिखित में से किस बीमारी के लिए प्रयोग होती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, टीबी, ट्यूबरकुलोसिस, क्षय रोग जिसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कोशिका में सबसे अधिक पुनर्जनन पुनर्योजी क्षमता होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चिकनी पेशी कोशिकाएं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेडियोधर्मिता के आविष्कारक कौन थे? फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option D, Henri Becquerel. Friends, जो हेनरी मैडम हेनरी बेकरल रेडियोधर्मिता के आविष्कारक थे। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की आयु की गणना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यूरेनियम डेटिंग के थ्रू हम पृथ्वी की आयु की गणना की की जाती है और जो कार्बन डेटिंग होती है उससे हम जीवाश्म की का पता लगा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला राज्य कौन सा जिसने सभी घरों में छत के जल संचयन को अनिवार्य कर दिया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप इसको नोट कर लीजिएगा। इसका आंसर होगा तमिलनाडु।
अगला क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल के धुएं में सर्वाधिक घातक प्रदूषण धातु होता है। फ्रेंड, जो ऑटोमोबाइल्स होते हैं उनमें हमारे जो विषैले पदार्थ होता है, विषैली गैस धातु होती है, वो होती है लेड। ऑप्शन सी, जो सीसा होता है वो बहुत ही घातक होता है। अम्लीय वर्षा किसकी वायुमंडलीय सांद्रता में वृद्धि के कारण होती है? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option B, S O two and N O two, sulphur dioxide and nitrous oxide जो होते हैं ये एसिड रेन इनके थ्रू होती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, माइकर प्रणाली का उपयोग निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में होता है? फ्रेंड, जो माइकर होता है वो बैंक में यूज होता है। फ्रेंड, जो आप चेक, चेक का ट्रांजैक्शन जो माइकर सिस्टम के थ्रू होता है, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन इसका फुल फॉर्म है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। भारत द्वारा विकसित अधिकांश सुपर मिनी कंप्यूटर किस ऑपरेटिंग प्रणाली को अपनाया जाता है? भारत में जो मिनी कंप्यूटर है फ्रेंड, जो सुपर कंप्यूटर, उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो यूनिक्स होते हैं। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम भारत में अपनाए गए, अपनाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कंप्यूटर की मस्तिष्क कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मैग्नेटिक डिस्क नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सीडी रोम एक ऑप्टिकल डिस्क है, जबकि सारी मैग्नेटिक डिस्क है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, ये भी आयोग रिपीट करता है, आप इनको नोट कर लीजिएगा। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO को सर्वोत्तम रूप से कौन दर्शाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, यह वेबसाइट की दृश्यता बढ़ाता है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूएसबी का फुल फॉर्म है। फ्रेंड्स, यूनिवर्सल सीरियल बस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कंप्यूटर पहली पीढ़ी के कंप्यूटर बने थे? इसका सही आंसर होगा इलेक्ट्रो यांत्रिक कंप्यूटर, जो फर्स्ट जनरेशन में थे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे वायरस का फुल फॉर्म पूछा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा महत्वपूर्ण सूचना संसाधन को नियंत्रण में लाना। तो वायरस का फुल फॉर्म होगा friends vital information resource under siege, ये इसका फुल फॉर्म हो गया, आप नोट कर लीजिएगा इसको। डाटा संचारित करने के लिए फाइबर ऑप्टिक्स केबल का क्या उपयोग करता है? फ्रेंड, जो ऑप्टिकल फाइबर होता है उनमें ऑप्टिकल प्रकाश तरंगें यूज होती है, लाइट वेव इसमें यूज होती है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रिंटर में कौन सा ग्रिड के अक्षर उत्पन्न होते हैं? फ्रेंड, जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होता है उसमें इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कंप्यूटर के किस भाग को गणना और तुलना के लिए प्रयोग में किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा A L U, arithmetic logical unit के थ्रू हम इसमें एडिशन सब्सट्रैक्शन मतलब मैथमेटिकल मैथमेटिकल ऑपरेशन इसके थ्रू कर सकते हैं। आगे चलते हैं, किस शहर में भारत का पहला खाद्य म्यूजियम शुरू किया गया था? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा Thanjavur, option D right answer, option D. अगला क्वेश्चन है, किसे मेजर ध्यान खेलचंद्र अवार्ड 2021 से नवाजा गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी मिताली राज। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2021 में यूनेस्को ने श्रीनगर को अपने क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में शामिल कर लिया। भारत के अन्य कौन से शहर इस सूची में शामिल हैं? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा option A Mumbai, Chennai, Hyderabad, Jaipur, Varanasi. आगे चलते हैं, कृषि कानून वापसी विधेयक निम्नलिखित में किस तिथि को संसद के दोनों सदनों द्वारा स्वीकृत किया गया? फ्रेंड्स, जो नए कृषि कानून थे काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहे थे, जिस जिसमें सरकार को बैकफुट पे आना पड़ा और अंततः इन ये कानून संसद ने ख़त्म कर दिए गए। और ये डेट बतानी आपको, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 29 नवंबर 2021 को कृषि कानून वापसी विधेयक संसद में पारित किया गया। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री द्वारा नमामि गंगे मिशन के तहत उत्तराखंड में कितने मेगा विकास योजनाओं परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया? इसका सही आंसर हो जाएगा छह योजनाओं का। उस ऑप्शन ए सिक्स योजनाएं हैं जो मोदी जी द्वारा यहाँ पे इनका उद्घाटन किया गया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसमें जो करंट अफेयर के क्वेश्चन है आप इनको नोट कर लीजिएगा, ये आपके नेक्स्ट एग्जाम पटवारी में पूछे जा सकते हैं। नवंबर 2021 में भोपाल स्थित हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया? फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी रिपीट किया है आयोग ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Rani Kamlapati railway station. आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से भारतीय वायुसेना के किस स्क्वाड्रन में राफेल लड़ाकू जेट विमानों के प्रथम समूह को शामिल किया गया? इसका right answer option A squadron 17 golden arrows, option A right हो जाएगा। भारत का बावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में आयोजित किया गया? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गोवा में यहाँ पे आयोजित हुआ, इसका आयोजन हुआ था। तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन थे सामान्य अध्ययन से। अब चलते हैं उत्तराखंड राज्य संबंधी सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, गढ़वाल के पंवार शासकों की प्रथम राजधानी किस स्थान पर बनी? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, श्रीनगर में सबसे पहले परमार राजाओं की राजधानी बनी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव उत्तराखंड के किस शहर पर पड़ा? फ्रेंड्स, ये ऑप्शन थे हल्द्वानी। अगला क्वेश्चन, चमोली जनपद का रैणी गांव निम्नलिखित में से किस वन आंदोलन के लिए प्रसिद्ध है? फ्रेंड्स, ये चिपको आंदोलन यहाँ पे गौरा देवी द्वारा शुरू किया गया था चमोली जिले में। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में वन्य जीव संरक्षण केंद्र की स्थापना किस स्थान पर की गई है? राइट आंसर है कालागढ़ स्थान में। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में राज उत्तराखंड राज्य में नई कृषि नीति जारी की गई। यहाँ पे आपको ईयर बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2011-12। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, काफ़ी बार ये एग्जाम में पूछा गया है, जो जौनसारी जाति में ये प्रथा प्रचलित है। ध्यानती और रियांती का संबंध है। फ्रेंड्स, यहाँ पे जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जौनसारी से। फ्रेंड्स, ये दो सिस्टम वहाँ पे हैं जिसमें जब आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी जौनसारी जाति। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासनकाल में उत्तराखंड के निम्न में से किस शहर में उत्तर प्रदेश की ग्रीष्मकालीन ग्रीष्मकालीन राजधानी रही? फ्रेंड्स, 1962 तक नैनीताल ग्रीष्मकालीन राजधानी रही थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के भौगोलिक क्षेत्रफल में पर्वतीय भूभाग कितना प्रतिशत रहा? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा छियासी दशमलव सात प्रतिशत राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सर्वाधिक आवर्ती आपदा है। फ्रेंड्स, ये इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लैंडस्लाइड जो है यहाँ पे भूस्खलन सबसे ज़्यादा होते हैं उत्तराखंड में, जो बार बार होते हैं, आवर्ती आपदा कहलाती है ये। उत्तराखंड से किस पर्यावरणविद को गांधी शांति पुरस्कार प्रदान किया गया? ऑप्शन ए सही हो जाएगा, चंडी प्रसाद भट्ट। आगे चलते हैं, उत्तराखंड में निम्न जनपदों में सर्वाधिक गरीबी का प्रतिशत किस में है? फ्रेंड्स, जो चंपावत जिला है यहाँ पर सबसे गरीबी का प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में निम्न के किस जनपद में धौली गंगा विद्युत परियोजना स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पिथौरागढ़। उत्तराखंड सरकार को हाल ही में के वर्षों में निम्नलिखित में से किस कर से सर्वाधिक राजस्व प्राप्त हो रहा है? फ्रेंड, जो एस जी एस टी है, स्टेट गुड्स एवं सर्विसेज टैक्स है, इससे उत्तराखंड सरकार को मैक्सिमम रेवेन्यू प्राप्त हो रहा है।
आगे चलते हैं, कौन सी जनजाति अपने निवास क्षेत्र से सुमेलित नहीं है? फ्रेंड्स, जो राजी पिथौरागढ़ से बिल्कुल सही है, भोटिया चमोली से, जौनसारी देहरादून से और थारू उधम सिंह नगर में है, जबकि यहाँ पर रुद्रप्रयाग ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। हिंदी के अतिरिक्त उत्तराखंड में राज्य की द्वितीय भाषा राज्य भाषा निम्नलिखित में कौन सी है? संस्कृत है। इसे 2010 में उत्तराखंड सरकार द्वारा द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित हिमनदियों में से अलकनंदा नदी का उद्गम स्रोत है। फ्रेंड, जो सतोपंथ ग्लेशियर है ये अलकनंदा नदी का स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का कौन सा महोत्सव विश्व धरोहर में शामिल किया गया? फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यूकेपीएससी द्वारा विभिन्न एग्जामों में बहुत ही बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। जो रम्माण उत्सव है फ्रेंड्स, ये विश्व धरोहर 2009 में घोषित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कौन सा दर्रा पिथौरागढ़ से तिब्बत को जोड़ता है? इसका राइट आंसर लिपुलेख दर्रा, ऑप्शन बी। फ्रेंड्स, जो 2016 में यहाँ पे इसको ये उत्तर ये गणतंत्र दिवस की झांकी भी रही थी, रम्माण महोत्सव। आगे चलते हैं, वीरचंद्र गढ़वाली योजना निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रारंभ हुई थी? ये भी रिपीट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, पर्यटन। फ्रेंड्स, एक जून 2002 को वीरचंद्र गढ़वाली योजना का शुभारंभ हुआ था और right answer option D. Friends, आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है सामान्य ज्ञान का, गोरखों ने कुमाऊं पर किस वर्ष विजय प्राप्त की? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन बी 1790 में। तो फ्रेंड्स, ये थे आपके 90 क्वेश्चन जो सामान्य ज्ञान के काफ़ी इंपॉर्टेंट आगामी एग्जाम के लिए। आइए चलते हैं अब हिंदी के 20 क्वेश्चन हैं इसमें। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं यहाँ पे हिंदी के जो काफ़ी आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द चुनिए। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा मत्स्य, ऑप्शन बी। स्वर के सामने स्वर आने पर जिसमें जो विकार या परिवर्तन होता है कौन सी संधि कहलाती है? फ्रेंड्स, ये होती है स्वर संधि, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, अनुरूप में कौन सा समास है? फ्रेंड्स, इसमें है अव्ययी भाव समास, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, इनको आप देख लीजिएगा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गलत कथन है? आपको यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बात को बड़ा बड़ा चढ़ाकर कहना मितभाषी नहीं होता फ्रेंड। तो आगे चलते हैं, नग्न शब्द का है तद्भव तत्सम देशज विदेशी, इसका सही आंसर हो जाएगा ये तत्सम शब्द है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, सूर्योदय में कौन सी संधि है? इसका सही आंसर हो जाएगा गुण संधि। आवृत का विपरीत विपरीत शब्द बताना, इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विरक्त।
आगे चलते हैं, जो पृथ्वी से संबद्ध हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा पार्थिव। उद्देश्य में कौन सा उपसर्ग है? इसका सही आंसर उत, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, यूकेपीएससी द्वारा 20 नंबर की हिंदी आपके एग्जाम में पूछी जाती है, तो आप इनको नोट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से शुद्ध शुद्ध वर्तनी युक्त शब्द है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी आकांक्षा। आगे चलते हैं, निम्न में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यहाँ गन्ने का ताज़ा रस मिलता है, और अन्य ऑप्शन यहाँ पे गलत हैं। सुमुखी शब्द में कौन सा समास है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो गया तत्पुरुष समास। अगला क्वेश्चन है, आकाश कुसुम होगा मुहावरे का अर्थ है। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा अनहोनी बात। अगला क्वेश्चन, नेकी कर दरिया में डाल लोकोक्ति का सही अर्थ है। ऑप्शन बी, भलाई करके उसका प्रचार नहीं करना चाहिए, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जंगम शब्द का विपरीत है। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो गया स्थावर। फ्रेंड्स, जो चल संपत्ति होती है, चल का अचल, तो इसी टाइप से आप इसको भी सही कर लीजिएगा, जंगम का स्थावर। अगला क्वेश्चन, जो युगों से हो रहा है उस शब्द के लिए उचित शब्द क्या कहलाता है? फ्रेंड्स, ये होता है सनातन। आगे चलते हैं, सगुण का अर्थ पलटने के लिए कौन सा उपसर्ग जोड़ा जाएगा? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, निर, निर्गुण हो जाएगा सगुण का। बहुत बड़ा चढ़ाकर कही गई बात एक के लिए एक शब्द आपको बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अनुयुक्ति, अत्युक्ति, ऑप्शन ए। शुद्ध बर्तनी बर्तनी वाला शब्द आपने यहाँ पे चूज करना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, इंद्रिय। फ्रेंड्स, आज हिंदी का लास्ट क्वेश्चन है ये, इसमें निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, उन्हें मृत्युदंड मिला। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पे आज हमने 20 हिंदी के क्वेश्चन डिस्कस किए और जो आगामी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो आप क्वेश्चन पेपर को पूरा देखें फ्रेंड्स, और जो भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और सभी को आगामी एग्ज़ाम जो 8 जनवरी को आयोग द्वारा प्रस्तावित है पटवारी लेखपाल का, आपको सभी को शुभकामनाएं। Thanks for watching my video. Like, share and comment.